दोस्तों, साउथ अफ्रीका के खिलाफ कप्तानी को लेकर hardik pandya और Sikhar dhawan के बीच छिड़ गई महाजंग। तो ऐसे में क्या कुछ है पूरी खबर की जानकारी बताएंगे आपको इस खास रिपोर्ट में। लेकिन उससे पहले अगर आप भी हैं भारतीय टीम और hardik pandya और Sikhar dhawan के फैन तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आईपीएल 2022 सीजन 15 खत्म होने के बाद भारत और साउथ अफ्रीका के खिलाफ 5 मैचों की T20 series खेलनी है। इस सीरीज में कई सीनियर खिलाड़ियों को आराम दिया जा सकता है, जिसमें रोहित शर्मा, केएल राहुल, जसप्रीत बुमराह, पंत और कोहली को आराम दिया जाएगा। इसके बाद team India को अगले कप्तान को लेकर कई नाम सामने आ रहे हैं, जिसमें आगे Sikhar dhawan और hardik pandya है। वहीं यह सीरीज 9 जून से 19 जून तक खेली जाएगी। यह मुकाबला भारत के अलग अलग राज्यों में खेला जाएगा, जो कि दिल्ली, कटक, विशाखापट्टनम, राजकोट और बेंगलुरु में खेले जाएंगे। और ऐसे में वहीं दोस्तों साउथ अफ्रीका सीरीज के चयनकर्ता आगे के बिजी प्रोग्राम को देखते हुए रोहित शर्मा, केएल राहुल और जसप्रीत बुमराह को और कोहली को आराम देंगे। ऐसे में उनके ना होने पर टीम की कप्तानी धवन या hardik pandya कर सकते हैं। हार्दिक ने आईपीएल में अपनी कप्तानी को सबसे प्रभावित किया है और ऐसे में वह इस रेस में सबसे आगे चल रहे हैं। hardik pandya लगातार शानदार प्रदर्शन भी पेश कर रहे हैं। वहीं ऐसे में दोस्तों बात करें Sikhar dhawan की, तो Sikhar dhawan भी कप्तानी की रेस में शामिल है। वहीं आईपीएल के 15 सीजन में Sikhar dhawan ने शानदार बल्लेबाजी का नजारा पेश किया है और ऐसे में Sikhar dhawan जो पिछले साल श्रीलंका श्रृंखला के दौरान विराट और रोहित की राहुल की अनुपस्थिति में भारत की कप्तानी कर चुके हैं। और ऐसे में चयनकर्ता इस बात को लेकर परेशान है कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ भारतीय टीम में कप्तान किसे चुनना चाहिए, Sikhar dhawan या फिर hardik pandya. तो दोस्तों आपकी क्या राय है इस बारे में कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ भारतीय टीम का कप्तान किसे चुनना चाहिए, हार्दिक या फिर Sikhar dhawan? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।